दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे आपके हिंदी सिलेबस से malbe ka Malik. तो इसे हम स्टार्ट करेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं, बाकी जो दो चैप्टर है, एक है नशा और दूसरा है भाई बहन, इन दोनों के ऊपर मैंने पहले से ही वीडियो बना रखा है। अगर आपने नहीं देखा तो दोस्तों ऊपर आई बटन पर क्लिक करें, आपको लिंक मिल जाएगा वीडियो का, वरना आप हमारे चैनल में जाएँ और हिंदी का प्लेलिस्ट चेक करें। और हाँ, हम वेस्ट बंगाल बोर्ड के पूरे सिलेबस को कंप्लीट कर रहे हैं, तो अगर आपको सभी चैप्टर्स के अपडेट्स चाहिए आगे तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए अब कहानी को स्टार्ट करते हैं। तो ये कहानी है इंडियन पार्टीशन के ऊपर, मीन्स जब इंडिया और पाकिस्तान अलग हुआ था, जिसे आप हिंदी में कहते हो भारत विभाजन। तो कहानी की शुरुआत ऐसे होती है कि गनी मियाँ पाकिस्तान से कुछ मुसलमानों के साथ आते हैं भारत। ये पाकिस्तान में लाहौर में रहते थे और ये अभी भारत में आए हैं अमृतसर में, और यहाँ पर ये आए हैं साढ़े सात साल के बाद। और यहाँ पर जितने भी लोग आए हैं, मीन्स गनी मियाँ तो आए हैं और उनके साथ जो जो मुसलमान आए हैं वो सब ये बहाना करके आए हैं कि ये इंडिया में इसलिए आए हैं ताकि ये हॉकी मैच देख सके। मीन्स ये यहाँ पर हॉकी मैच देखने के बहाने से आए हैं, लेकिन रियलिटी में मीन्स असल में ऐसा कुछ नहीं है। ये लोग यहाँ पर आए हैं अपने प्रॉपर्टी को देखने, यानी अपने मकान को देखने आए हैं। और यहाँ पर ये लोग जैसे ही आए, इन्हें जो पुरानी यादें हैं ना वो सब याद आने लगती है, क्योंकि ये जितने भी लोग हैं ये पहले यहीं पर रहते थे अमृतसर में। जब पार्टीशन हुआ था तब ये यहाँ से चले गए थे लाहौर। तो इस कहानी का जो मेन कैरेक्टर है वो यही है गनी मियाँ, तो इन्हीं के बारे में हम पढ़ेंगे। तो इनका एक बेटा है जिसका नाम है चिरागदीन। यहाँ पर मैं पहले मैं आपको सभी कैरेक्टर्स बता दूँ तो यह है चिरागदीन और इसकी एक बीवी है जिसका नाम है जुबैदा, और इन दोनों के दो बेटियाँ हैं, एक का नाम है किश्वर और एक का नाम है सुल्ताना। तो अब ये जो गनी मियाँ है ना, जब पार्टीशन हुआ था तब ये यहाँ से चला गया था पाकिस्तान, लेकिन इसका जो बाकी परिवार है मीन्स ये सभी जो लोग हैं ना, ये यहीं पर रुक गए थे। अब कहानी में फिर से ये सभी लोगों के बारे में बात होती है जो पाकिस्तान से यहाँ पर आए हुए हैं। तो यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर जितनी भी चीज़ें हैं वो सभी इन्हें बहुत ही अनोखा लगता है। मीन्स यहाँ पर आने के बाद ये लोग शॉक हो जाते हैं क्योंकि सभी चीज़ें बदल गई है। और अब यहाँ से कुछ देर के बाद गनी मियाँ अपने मकान वाली गली में जाता है, मीन्स जहाँ पर ये पहले रहता था। तो ये जो गली है ना, ये गली पूरा बदल गया है और ये अपने आँखों के ऊपर विश्वास नहीं कर पाता। तो अब ये गनी मियाँ जब इस गली के मुंह के ऊपर खड़ा रहता है तब इसके पास एक नवयुवक आता है, और ये जो नवयुवक आ रहा है ना, ये अपने उंगलियों में चाबी का गुच्छा हिलाते हुए आ रहा है। ये बंदा जब गनी मियाँ के पास पहुंचता है तब ये गनी मियाँ से कहता है कि कहिए मियाँ जी, यहाँ किस लिए खड़े हो।
गनी मियाँ इस बंदे को पहचान लेता है। गनी मियाँ समझ गया, अरे ये तो वही मनोरी है जो कि बचपन में बहुत ही छोटा था, अब तो ये बहुत ही बड़ा हो गया है। मनोरी की बातों के लहजे से गनी मियाँ की जो छाती और बाहें हैं ना, उसमें हल्की सी तपतपी पैदा हो जाती है। अब गनी मियाँ इस बंदे के साथ जाता है अपने मोहल्ले में। तो जैसे ही गनी मियाँ अपने मोहल्ले में पहुँचता है ना, तो मोहल्ले में पूरा खलबली मच जाता है। यहाँ मोहल्ले में जितने भी लोग हैं वो सभी सोचते हैं कि ज़रूर कुछ हुआ है। तो दोस्तों अब यहाँ पर एक नया कैरेक्टर इंट्रोड्यूस्ड होता है जिसका नाम है रखा पहलवान। तो यहाँ पर रुक कर मैं आपको एक बात बता दूँ, ये जो रखा पहलवान है ना, इसने चिरागदीन और इसकी पूरी फैमिली को मार दिया। क्यों? क्योंकि ये जो घर है ना जिसमें चिरागदीन और गनी मियाँ रहता था, हालांकि जो गनी मियाँ है वो तो पाकिस्तान चला गया था, लेकिन जब वो पाकिस्तान चला गया तब इसकी फैमिली तो यहीं पर थी। उस वक्त घर को अपनाने के लिए रखा पहलवान ने चिरागदीन और उसके पूरे फैमिली को मार दिया। लेकिन लास्ट में इस रखे पहलवान को भी वो घर नहीं मिलता। क्यों? क्योंकि किसी ने उस घर में आग लगा दिया था। और वो कौन बंदा था दोस्तों, वो इस कहानी में नहीं बताया गया है, तो मैं आपको कैसे बताऊं। गनी मियाँ इसके ऊपर बहुत भरोसा करता था। लेकिन हाँ दोस्तों, एक बात आप सुन लीजिए कि गनी मियाँ को पहले भी नहीं पता था कि इसके घर वालों को मारा है रखे पहलवान ने, और इसे अभी भी नहीं पता चलता, कहानी के एंड तक इसे पता नहीं चलता कि इसके फैमिली को मारा है रखे पहलवान ने। तो अब गनी मियाँ अपने गली में पहुंचता है और गली में पहुंचने के बाद ये कुएं के पास देखता है रखे पहलवान को। रखे पहलवान यहाँ पर कुएं के पास बैठा हुआ है। गनी मियाँ जैसे ही रखे पहलवान को देखता है तब ये रखे पहलवान के पास जाकर बैठता है। आप याद रखना, ये गनी मियाँ कुएं के सील के ऊपर बैठता है और यहाँ पर बैठने के बाद ये रखे पहलवान से कहता है कि देख रखे क्या हो गया, देख मेरे घर का किसी ने क्या हाल कर दिया, मेरा पूरा घर अच्छा था लेकिन अब क्या हो गया है, देख रखे देख। और ये गनी मियाँ का घर जो कि पहले बहुत अच्छा था, अब ये बदल चुका है एक मलबे के ढेर में। इसीलिए दोस्तों इस कहानी का नाम है malbe ka Malik. गनी मियाँ अब रखे पहलवान से कहता है कि जो होना था हो गया रखा, अब उसे कोई लौटा नहीं सकता। खुदा नेक की नेकी बनाए रखे और बद की बदी माफ़ करे। और दोस्तों यहीं पर ये कहानी एंड होता है। और मैं आपको बताता चलूँ कि ये पूरा कहानी नहीं है, मीन्स पूरा तो है लेकिन ये समरी है। और मैं आपको कह दूँ कि पहला जो दो मैंने कहानी बनाया था, भाई बहन और नशा, वो दोनों का सिर्फ आप वीडियो देख कर जाओगे तो ठीक है, लेकिन इसके लिए आप एक बार बुक को ज़रूर रिवाइज़ कर लो, क्योंकि बहुत सारे पॉइंट्स हैं मैंने इसमें नहीं बताया। मैं बता सकता था लेकिन दोस्तों वीडियो हो जाता लगभग एक घंटे का या पैंतालीस मिनट का, तो अगर उतना लंबा वीडियो होता ना तो इस वीडियो को कोई ओपन ही नहीं करता, तो इसलिए मैं शॉर्ट वीडियोस बनाता हूँ। एंड यस, बस आप एक बार चैप्टर को रिवाइज़ कर ले, आपको पूरा अच्छा से समझ में आ जाएगा। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो के साथ।